ESPNcricinfo T20 Time Out Hindi में आप सभी का स्वागत है। दीप, वो कहते हैं कि वैसे तो नमक चीज़ों का स्वाद बेहतरीन करता है, लेकिन अगर आप ना चाह रहे हो और ज़रूरत से ज़्यादा नमक पड़ जाए तो आपका जो जायका है वो बिगड़ जाता है। और आज जायका बिगड़ा रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर का और PhilSalt ने बिगाड़ा है, लेकिन दिल्ली कैपिटल के लिहाज से क्या जायका बिगाड़ा है, क्या बल्लेबाजी की है।
बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल, ये होता है ना कि जैसे मेरी बीवी थोड़ा सा नमक ज़्यादा खाती है, मैं कम खाता हूँ, तो दिल्ली को चाहिए था ज़्यादा नमक तो मिल गया ज़्यादा नमक, और आरसीबी को कम चाहिए था, उनको थोड़ा सा ज़्यादा मिल गया।
<laughs>
तो लेकिन बहुत बढ़िया पारी थी उनकी, और देखिए इसी ऐसे पारी के लिए वो जाने जाते हैं। इसके पहले भी हैदराबाद के खिलाफ एक पारी खेली थी, लेकिन उनका ऐसा है कि गेम थोड़ा सा अलग है, उनका हाई रिस्क हाई रिवॉर्ड वाला गेम है। जब हाई रिस्क होगा तो फिर कंसिस्टेंसी भी कम मिलेगा। तो ऐसे खिलाड़ियों के साथ आपको मन बना लेना चाहिए कि भैया ये उतने कंसिस्टेंट नहीं होंगे, तीन चार मैच में एक बार चलेंगे, लेकिन जिस मैच में चलेंगे उस दिन वो मैच जीत जिता के देंगे आपको। तो कुछ ऐसा है इनका, इनका करियर भी अगर आप उठा के देख लें, इनका खेलने का तरीका भी कुछ वैसा ही है। और इनसे फिर आप उम्मीद मत करें कि हर एक मैच में ये रन बनाएंगे, आ, क्योंकि उनका खेलने का तरीका है।
हाँ।
फिर या तो उनको कहे कि नहीं आप खेलने का तरीका बदल दें, फिर उतना इम्पैक्टफुल रहेंगे नहीं।
हम्म।
तो ये खास बात है। एंड एंड आई थिंक आज कारगर हो गए हैं साबित, विच इज़ वेरी गुड. और होंगे, लेकिन हर रोज़ नहीं होंगे, ये भी बात तय है। हम्म
ओके, लेकिन आरसीबी की तरफ अगर जाते हैं कि लगा था कि जैसी शुरुआत हुई थी आपके लिए बेहतरीन हो सकता है, आपके दो मेन बल्लेबाज बल्लेबाजी कर रहे थे, लेकिन कुछ डिसीजंस को अगर देखें दीप, पहले आप टॉस जीते हैं, आपने पहले बल्लेबाजी का फैसला किया, जो हमने पैटर्न देखा नहीं है, इवनिंग मैचेस में चेस करना पसंद करते हैं।
हम्म हम्म जी जी हम्म
और एक और सवाल आप दोनों के जवाब दीजिए, KedarJadhav, ये बातचीत हो रही है कि आपने अपने स्क्वाड का हिस्सा बनाया, लेकिन क्यों बनाया, मतलब कहीं इस्तेमाल तो हुए नहीं वो इस तरह से।
हम्म जी जी नहीं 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 बिल्कुल हाँ हम्म ठीक है, ओके। चलिए पहला सवाल लेते हैं हम। आपने कहा टॉस का, मैं बिल्कुल सहमत हूँ। और एक चीज़ है कि अगर आप देखें, अगर हिस्टोरिकली इस सीज़न देखें तो ज़्यादा टीमें जीती हैं पहले बल्लेबाजी करते हुए, ये भी एक फैक्ट है। लेकिन जब मैं आरसीबी के उस बैटिंग ऑर्डर को देखता हूँ, उस टीम को देखता हूँ, और मुझे लगता है कि भैया ये मेरे हिसाब से ये चेजिंग टीम है। विराट कोहली एक ऐसे बल्लेबाज जो चेज मास्टर कहलाए जाते हैं, he is brilliant chasing में, उनको पता है कि किस तरीके से पेस किया जाता है।
He is
फैफ अच्छा चेज करते हैं आपके पास। तो ये जो टीम है और स्पेशली जो बैटिंग लाइनअप है, आई थिंक ये चेज के लिए ज़्यादा बेहतर है बैटिंग लाइनअप। बॉलिंग की हम बात करें तो देखिए अभी भी आप कहेंगे कि ये काफ़ी हद तक जो स्ट्रॉन्गर सूट है वो बैटिंग है, राइट। बॉलिंग अच्छी है इनकी, लेकिन फिर भी हेजलवुड अभी अभी आए हैं, हालांकि अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं, सिराज भी अच्छी कर रहे हैं, लेकिन अंत के ओवरों में उतने इफेक्टिव नहीं है जितने ऑब्वियसली शुरू के ओवरों में है। हर्षल का भी थोड़ा ऊपर नीचे रहा है। तो कहीं ना कहीं जहाँ पे मुझे लगता है कि बैटिंग आपका मजबूत पक्ष है और आपके पास ऐसे प्लेयर हैं जो मतलब चेज में ज़्यादातर मैच जीतते हैं और जितवाते हैं, तो आई थिंक उस हिसाब से that makes you a chasing team rather than batting first team.
ओके एंड KedarJadhav?
दूसरा सवाल, राइट, केदार का। देखिए केदार अभी मेरे ख्याल से तीन दिन पहले ही जुड़े हैं टीम के साथ और ये थोड़ा थोड़ी सी नाइंसाफ़ी होगी दूसरे प्लेयरों के नज़रिए से कि अनुज रावत शुरू से हैं, आप उनको टीम में खिला रहे हैं लेकिन केदार को उनसे पहले भेज रहे हैं।
हम्म।
डीके का एक एक रोल आइडेंटिफाई कर रखा है पिछले एक साल से, डेढ़ साल से ज़्यादा पिछले सीजन और ये, और उनके पहले आप केदार, आई डोंट थिंक वो सही सिग्नल जाता टीम को और दूसरे प्लेयर्स को। Uh, मेरे ख्याल से केदार को मौका मिलेगा, लेकिन आज मौका मिला नहीं तो ज़बरदस्ती खिलाने वाली कोई बात थी नहीं, ऐसा मेरा मानना है। और मेरे ख्याल से जो निर्णय लिया गया बिल्कुल सही था वो।
ओके आगे बढ़ते हुए विराट कोहली की पारी।
हम्म।
देखिए बातचीत तो होती है, आपने अपना बड़ा स्टैचर इतना लोगों के सामने रखा है कि लोगों की एक्सपेक्टेशंस हाई होती हैं।
जी बिल्कुल जी
क्या जो वो आज पारी थी जिस अंदाज में खेली गई वो उसको और एक्सेलरेट किया जा सकता था?
जी
200 तक शायद पहुंच जा सकता था टारगेट?
हम्म। देखिए हाइंडसाइट पे तो आप कह सकते हैं, लेकिन अच्छा सबसे ज़रूरी बात यह है कि आइसोलेशन में देखना शायद गलत होगा। अगर आप सिर्फ इस पारी को अलग से देखें कि पचावन रन बनाए और छियालीस गेंदों में स्ट्राइक रेट 120 का, आइसोलेशन में लेगा नहीं यार, थोड़ा सा और ज़्यादा खेल सकते थे तेज़ी के साथ, स्ट्राइक रेट और ज़्यादा ऊपर होना चाहिए था, लेकिन अब कॉन्टेक्स्ट में उसको डालते हैं, राइट। शुरुआत में शुरुआत अच्छा मिला, वहाँ पे ठीक ठाक चल रहे थे, फिर अचानक दो विकटें गिरी, राइट। दो विकटें जब गिरी ऑब्वियसली थोड़ा सा, और दिमाग में ये रखें कि वो कॉन्फिडेंस भी नहीं होगा उस टीम में, क्योंकि अपार्ट फ्रॉम ये तीन मैक्सवेल और फैफ और विराट के उतना ज़्यादा योगदान मिला नहीं है निचले क्रम के बल्लेबाजों से, तो वो भी प्लीज़ ध्यान में रखें बिफोर वी स्टार्ट जजिंग ये इनिंग्स कि वो कॉन्फिडेंस कम होगा, ज़रूर उनके दिमाग में होगा नहीं मुझे अब सोलहवें सत्रहवें ओवर तक मुझे लेके जाना है टीम को, पता नहीं कोई साथ मिले ना मिले, वो सवाल ज़रूर होगा उनके दिमाग में।
नीचे
सेकेंडली उनके साथ उसके बाद कौन आए, महिपाल लोमरोड, जो 200 के स्ट्राइक रेट से खेल रहे थे। जब कोई शख्स 200 के स्ट्राइक रेट से खेलते हैं तो आप आपका कहीं ना कहीं दिमाग में ये काम हो जाता है कि आपका रोल हो जाता है कि मैं सिंगल लेके जो मार रहा है उसको स्ट्राइक पे लाऊं, तो ऑटोमेटिकली जब आप रन बॉल खेल रहे हैं और दूसरे बंदे को स्ट्राइक पे ला रहे हैं तो आपका स्ट्राइक रेट वो 100 या 110 ही रहेगा।
उनको स्ट्राइक
तो अगर सब कुछ सारा कॉन्टेक्स्ट आप उठा के देखें तो मेरे ख्याल से थोड़ी सी नाइंसाफ़ी होगी अगर हम क्रिटिसाइज़ करें। वही मैं कह रहा हूँ कि सिर्फ उस पारी को ना देखें आइसोलेशन में, कॉन्टेक्स्ट में डाल के देखें तो शायद आप अलग एक पिक्चर मिलेगा आपको।
ओवरऑल उस वक्त टीम की रिक्वायरमेंट क्या थी और किस तरह का कंट्रीब्यूशन मांगे?
बिल्कुल, लेकिन एक चीज़ और आपने सही कहा कि शायद 200 बन जाते हैं, लेकिन वो 200 अगर मुझे ढूंढना है कि भैया 10-15 रन कम बने और कहाँ से मैं निकाल पाता 10-15 रन, तो वहाँ पे क्रेडिट भी देना पड़ेगा थोड़ा बॉलर को।
हम्म
बट अक्षर के अगेंस्ट अगर आप देखें, क्योंकि फैफ डुप्लेसी और विराट के जो नंबर्स अगेंस्ट लेफ्ट आर्म स्पिनर्स अच्छे नहीं है, तो थोड़ा सा वो अक्षर के ओवर सेफ खेल गए। तीन ओवर डाले सत्रह रन, उसमें से मेरे ख्याल से पहले दो, पहला पहला ओवर तो पावर प्ले में था, मेरे ख्याल से सिर्फ पाँच छः रन ही आए कि सिंगल सिंगल करके, तो वो तीन ओवर बड़े क्रूशल थे। मिच मार्श के भी वो ओवर थे, सो सात से लेकर वो ग्यारहवें ओवर तक रन बॉल ही आया। मेरे ख्याल से वो चार ओवर में चौबीस पच्चीस रन आए और दो विकेट गवाए, एक वो, और आखिरी के दो ओवर में भी काफ़ी कम रन आए। वहाँ पे मुकेश और ईशान ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की, दात उनको भी देनी पड़ेगी। लेकिन ये अगर मैं फेज़ को देखूं, खासकर वो सात से ग्यारह वाला फेज़ या सात से बारह वाला फेज़, वो पाँच ओवर मतलब आपका हो गया almost twenty five percent of the game. वो वहाँ पे थोड़ा मोमेंटम आपने गवाया। शुरुआत अच्छी की, छः ओवर अच्छे गए, फिर आपने मोमेंटम गवाया, जब शुरू हुए वो तब तक पाँच ओवर निकल चुके थे।
मोमेंटम गंवाया और मैच भी वहाँ से आपके हाथों से निकल गया। आ, लेकिन दीप, अब जब हम पॉइंट्स टेबल की तरफ देखते हैं, दिल्ली कैपिटल्स आपने एग्जैक्टली जो बात करी कि मैथमेटिकली अगर देखें तो चांसेस हैं, लेकिन बेंगलुरु की तरफ देखें नंबर पाँच पर हैं।
जी। हम्म।
यहाँ पर अब आपके जो बाकी मैचेस बचे हैं तीन, वो आपके लिए हैं MI, Rajasthan Royals, Sunrisers Hyderabad के खिलाफ होम अवे हैं।
हम्म।
अब जब इन टीम्स को देखते हैं, दो डिफिकल्ट मैचेस आपके लिए, what do you see other chances?
जी। देखिए, अवे सूट करता है बैंगलोर को। अगर आप उनका रिकॉर्ड भी उठा के देख ले चिन्नास्वामी में, तो उतना खास है नहीं, तो मुझे नहीं लगता कि they would mind playing away from home. और आपने कहा हैदराबाद वाला अवे है और साथ में
मुंबई और सनराइजर्स हैदराबाद, राजस्थान रॉयल्स।
ओके, ये तीनों ही अवे है।
हम्म
हाँ, ऑब्वियसली होम फेस ख़त्म हो गया। और देखिए अभी भी चांसेस बहुत अच्छे हैं। आ, मैं ज़रूर कहूँगा चार में से आ, अभी तीन जीतने हैं, सोलह पे पहुँच जाएगी फिर टीम।
हाँ।
सोलह is and and with a better run rate, क्योंकि इस मैच का एक बहुत बड़ा फ़र्क ये पड़ गया है कि आपको बहुत बड़ा एक झटका पड़ा है रन रेट पे, सत्रहवें ओवर में ख़त्म हो गया है।
या हम्म
uh, तो वो एक अभी देखिए minus point two which is quite bad actually. तो वो एक ज़रूर झटका हो, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि वो जो चौथा टीम होगा या तीसरा या चौथा टीम, वो काफ़ी हद तक हो सकता है रन रेट के हिसाब से निकले, तो वहाँ पे ये ये ज़रूर झटका लगेगा। लेकिन आरसीबी अभी भी मेरा मानना है कि it's not a bad team. आज जो हुआ सो हुआ, uh, लेकिन आई स्टिल थिंक दो चीज़ें कि they still can qualify and they are a chasing team.
या उनको अपने फैसलों को अब अलग तरीके से ज़रूर देखा जाएगा, इंट्रोस्पेक्ट किया जाएगा।
बिल्कुल
लेकिन आरसीबी के फैंस की यही तो बात है ना, हम जो दीप हमेशा कहते हैं लॉयल्टी इतनी सारी है कि वो अभी भी बैठे हो, कह रहे it is possible we can win the trophy.
बिल्कुल, it is definitely it is possible. और देखिए आज डीसी का दिन भी था, है ना, सत्रहवें ओवर में, मतलब आज जिस तरीके से डीसी चारों बल्लेबाजों ने बैट किया है, 220 भी कम पड़ जाते हैं, है ना।
That is true.
तो कहीं ना कहीं आज दिन था, कुछ थोड़ी सी चूक भी हुई फील्डिंग में और कैचिंग में, तो कहीं ना कहीं आज दिन था डीसी का।
Catch drop PhilSalt का।
और ठीक है, आई आई गेस कुछ चीज़ों पे ज़रूर सोच विचार होगी, खासकर जो हम 10-15 एक्स्ट्रा रन कह रहे हैं ऑल दैट, बट बाकी I think it's alright.
आज था डीसी का दिन, उन्हें मिली विन। बहुत ही घटिया इस शायरी के साथ। Thank you so much Deep हमारे साथ बातचीत करने के लिए।
Pleasure, pleasure.
आप देख रहे थे ESPNcricinfo T20 Time Out Hindi.